राजस्थान के विधानसभा चुनाव में तकरीबन छह महीने बाकी रह गए हैं और इन विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस का अंदरूनी कलह जो जग जाहिर हुआ वह थमने का नाम नहीं ले रहा है। इसी बीच कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे एक अहम फैसला लेते हुए नजर आ सकते हैं। जानकारी दे दें कि पूर्व उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस से वरिष्ठ नेता सचिन पायलट को अब दिल्ली बुलाया गया है। आखिरकार क्या कुछ अहम चर्चा होने वाली है? सचिन पायलट की नाराजगी को क्या वह दूर कर पाएंगे या फिर नहीं, इस पर सभी की नजरें अब टिकी हुई हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9news। जैसा कि आप जानते ही हैं कि सचिन पायलट लगातार CM AshokGehlot पर हमलावर हैं। लगातार यहां पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला देखने को मिल रहा है। सचिन पायलट डंके की चोट पर अपनी बात रखते हुए नजर आए हैं और वह अशोक गहलोत की सरकार से मांग कर रहे हैं। यहां पर तीन मांगे उन्होंने उठा दी हैं। ऐसे में देखा जाए तो सचिन पायलट को लेकर नाराजगी जाहिर की खुद प्रदेश प्रभारी sukhjinder singh randhawa ने और उनका कहना साफ तौर पर रहा कि पायलट के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। आपको जानकारी दे दें कि ग्यारह अप्रैल के दिन पायलट अनशन पर बैठे और ग्यारह से पंद्रह मई वह पदयात्रा पर रहे, लेकिन वह पंद्रह दिनों का अल्टीमेटम तक दे चुके हैं गहलोत सरकार को। उनका कहना यही रहा कि इकतीस मई तक अगर कोई अहम फैसला नहीं सुनाया जाता है तो वह बड़ा आंदोलन पूरे राज्य में कर सकते हैं। इसी बीच देखा जाए तो दावे ये भी किए गए कि जल्द से जल्द मल्लिकार्जुन खड़गे की अहम बैठक देखने को मिलेगी सचिन पायलट के साथ। अब यह कहा जा रहा है कि सचिन पायलट को दिल्ली भी बुलाया गया है। दरअसल अंदरूनी सूत्रों के मुताबिक दावे ये किए जा रहे हैं कि जहां एक तरफ चुनाव में महज कुछ महीने बाकी रह गए हैं और ऐसे में सचिन पायलट को अचानक दिल्ली बुलाया गया है। जी हां, देर शाम उन्हें दिल्ली बुलाया गया और सचिन पायलट को अचानक दिल्ली बुलाने के बाद राजस्थान में कांग्रेस हलचल शुरू हो गई। कांग्रेस आलाकमान ने पायलट को दिल्ली बुलाया और साथ ही साथ राजस्थान कांग्रेस प्रभारी sukhjinder singh randhawa को भी दिल्ली बुलाया गया। बताया यह गया कि इन दोनों ही नेताओं की कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ अहम बैठक हो सकती है और अब संभावित बैठक में राजस्थान को लेकर कोई बड़ा अहम फैसला लिया जा सकता है। ये तमाम बातें खुलकर अब सामने आई हैं। तो ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर सचिन पायलट को लेकर क्या कुछ अहम फैसले लिए जा सकते हैं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से, क्योंकि यहाँ पर अब ये खबरें सामने आ रही हैं। सचिन पायलट को जैसे ही खबर मिली कि कांग्रेस आलाकमान ने दिल्ली बुलाया और सचिन पायलट तुरंत अपना दौरा रद्द किए और दिल्ली निकल गए। अब देखना यहां पर यह होगा कि सचिन पायलट को क्या कुछ कोई अहम जिम्मेदारी दी जा सकती है या फिर नहीं, क्योंकि यहां पर देखा गया है कि सचिन पायलट को कल देर शाम अचानक दिल्ली बुलाया गया। अब यहां पर यह देखने वाली बात होगी कि आखिरकार यहाँ पर सचिन पायलट को लेकर जो दावा किया गया है कि प्रदेश अध्यक्ष उन्हें बनाया जा सकता है, तो क्या प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए वह तैयार होंगे? क्योंकि दावे ये भी किए जा रहे हैं कि महासचिव उन्हें बनाया जा सकता है और चुनावी चेहरे के तौर पर भी उन्हें देखा जा सकता है। अब देखते हैं कि सचिन पायलट को आखिरकार क्या कुछ अहम जिम्मेदारी देते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। इस खास रिपोर्ट में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।